बिहार में जन सुराज यात्रा करने वाले Prashant Kishore ने एक बड़ा खुलासा किया है। दरअसल बिहार में गांव-गांव घूमने का संकल्प लिए हैं Prashant Kishore. 4000 किलोमीटर की लंबी यात्रा करनी है उन्हें। 2 अक्टूबर यानी गांधी जयंती से उस यात्रा की शुरुआत हुई है और अब पूर्वी चंपारण के जमुनिया गांव में कल पहुंचे थे Prashant Kishore. पदयात्रा कर रहे हैं, पैदल घूम रहे हैं, जनसंपर्क कर रहे हैं, लोगों को ये बता रहे हैं कि पिछले 30-35 सालों में बिहार में जो समाजवादी सरकार रही उसने कोई भी विकास नहीं किया है। स्वास्थ्य हो, शिक्षा हो या फिर इंफ्रास्ट्रक्चर की ही बात कर लीजिए तो उसमें बिहार सबसे निचले पैदान पर है। लेकिन इसी बीच एक मुलाकात हुई थी Nitish Kumar, जो कि बिहार के मुख्यमंत्री हैं, उनसे Prashant Kishore की, और उस मुलाकात के जो सूत्र बने थे वो पवन वर्मा थे। उस मुलाकात के बाद कई तरह की चर्चाएं हुई, कई तरह के कयास लगाए गए कि आखिरकार Prashant Kishore अचानक से क्यों Nitish Kumar से मिलने चले गए। ये कुछ सात आठ दिन पहले की बात है, लेकिन अब उस मुलाकात की जो इनसाइड स्टोरी है वो खुलासा कर रहे हैं Prashant Kishore. Prashant Kishore कह रहे हैं कि Nitish Kumar दरअसल ये चाहते थे कि 2024 का जो लोकसभा चुनाव होगा उसमें रणनीतिकार की तौर से, चूंकि Prashant Kishore की जो देश में पहचान है, बिहार में पहचान है, वो एक चुनावी रणनीतिकार की है। चुनावों में अच्छा कैंपेनिंग करवा देते हैं, पार्टियों को जितवा देते हैं, कई राज्यों में सरकार बनवा चुके हैं। खुद नरेंद्र मोदी के लिए, भाजपा के लिए 2014 में उन्होंने पूरा इलेक्शन कैंपेन किया था। यहाँ तक कि मैनिफेस्टो जो तैयार करवाया गया था उसमें भी खबरें आई थी कि उसमें भी Prashant Kishore की कई बातों पर गौर किया गया था। तो अब ऐसी स्थिति में Nitish Kumar ये चाह रहे थे कि Prashant Kishore 2024 में बिहार में जेडीयू और राजद यानी महागठबंधन की आप कह सकते हैं जो चुनावी रणनीति होती उसके लिए Prashant Kishore अपनी बुद्धि का प्रयोग करते। ये बातें पूर्वी चंपारण के जमुनिया गांव में पहुंचे Prashant Kishore ने खुद बताया है। उन्होंने कहा है कि Nitish Kumar किसी भी हालात में 2024 में फाइट करना चाह रहे हैं, नरेंद्र मोदी को कड़ी टक्कर देना चाह रहे हैं और इसके लिए उनके पास जो भी ऊर्जा है, जो भी स्रोत है, उसे वो झोंक देना चाहते हैं। और इसी मार्फत वो Prashant Kishore को एक बड़ा ऑफर दे रहे थे कि आप 2024 में नरेंद्र मोदी के खिलाफ जेडीयू के पक्ष में, विपक्षी पार्टियों के पक्ष में आप चुनावी रणनीतिकार का काम करें, रणनीति बनाएं, जनता तक वो मैसेज पहुंचाएं। लेकिन जब बात नहीं बनी तो उसके बाद हमले का दौर शुरू हो गया। आपको याद होगा कि ललन सिंह ने भी एक टिप्पणी की थी। ललन सिंह ने कहा था कि Prashant Kishore के पास इतना पैसा कहां से आ रहा है, वो फंडिंग कहां से आ रही है, जिसके बदौलत Prashant Kishore बिहार में जन सुराज यात्रा कर रहे हैं। इस पर भी Prashant Kishore ने तल्ख टिप्पणी की है। उन्होंने की उन्होंने कहा है कि हमने कभी पैसा नहीं मांगा, हमने कभी भी किसी से कोई पैसा नहीं मांगा है, लेकिन अब पैसा मांग रहे हैं क्योंकि हमें टेंट लगाना है, हमारे साथ जो हजारों लोग यात्रा में सम्मिलित हैं उनके लिए भोजन बनवाना है। तो ये तमाम बातों को सामने रखा है Prashant Kishore ने और ये बातें उनके द्वारा कही गई है पूर्वी चंपारण के जमुनिया गांव में। तो ये बात अब बिल्कुल तौर पर स्पष्ट हो गया है कि Prashant Kishore अपनी यात्रा तय कर रहे हैं, यात्रा कर भी रहे हैं और किसी भी हालात में वो अब Nitish Kumar यानी जेडीयू से कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करने जा रहे हैं। फिलहाल इस खबर में The Bihar Top को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा, हमारे पेज को लाइक फॉलो करिएगा। मेरा नाम उदीप तारन है, बहुत बहुत शुक्रिया।